प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।
16 अगस्त सोमवार। पहला पाठ न्यायकर्ताओं का ग्रंथ, अध्याय दो, पद संख्या 11 से 19 तक। प्रभु ने न्यायकर्ताओं को नियुक्त किया, किंतु वे उनकी भी बात नहीं मानते थे। इस्राएली प्रभु की दृष्टि में पाप करने और बाल देवताओं की पूजा करने लगे। उन्होंने प्रभु को, अपने पूर्वजों के ईश्वर को, जो उन्हें मिस्र से निकाल लाया था, छोड़ दिया। वे अपने आसपास रहने वाले लोगों के देवताओं के अनुयायी बनकर उनकी पूजा करने लगे। उन्होंने प्रभु को अप्रसन्न कर दिया। वे प्रभु को छोड़कर बाल और अस्तार्ता देवियों की पूजा करने लगे। तब प्रभु का कोप इस्राएलियों के विरुद्ध भड़क उठा। उसने उन्हें छापा मारों के हवाले कर दिया, जो उन्हें लूटने लगे। उसने उन्हें उनके शत्रुओं के हाथ बेच दिया और वे उनका सामना करने में असमर्थ रहे। जब वे युद्ध करने निकलते तो पराजित हो जाते थे, क्योंकि प्रभु उनके विरुद्ध था, जैसा कि उसने शपथ खाकर उन्हें चेतावनी दी थी। जब जब इस्राएलियों की दुर्गति बहुत अधिक बढ़ जाती है तो प्रभु न्यायकर्ताओं को नियुक्त किया करता था।
जो उन्हें लूटने वालों के हाथ से बचाया करते थे, किंतु वे न्यायकर्ताओं की बात नहीं मानते और पथभ्रष्ट होकर पराये देवताओं की पूजा और उपासना करते थे। वे प्रभु की आज्ञा पर चलने वाले अपने पूर्वजों का मार्ग शीघ्र ही छोड़ देते थे। वे अपने पूर्वजों का अनुकरण नहीं करते थे। जब प्रभु उनके लिए कोई न्यायकर्ता नियुक्त करता था तो प्रभु उसका साथ देता और जब तक न्यायकर्ता जीता रहता था तब तक प्रभु इस्राएलियों को उनके शत्रुओं के हाथ से बचाया करता था, क्योंकि जब वे अपनी अत्याचारियों के दुर्व्यवहार से पीड़ित होकर कहराते थे तो प्रभु को उन पर तरस आता था। परंतु जब वह न्यायकर्ता मर जाता था तो वे शीघ्र ही अपने पूर्वजों से भी अधिक घोर पाप करते थे। वे पराये देवताओं के अनुयायी बनकर उनकी पूजा और उपासना करते थे। उन्होंने अपनी पुरानी आदतें और हठीला व्यवहार कभी नहीं छोड़ा। यह प्रभु की वाणी है।
संत मत्ती के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याय 19 वाक्य 16 से 22 तक। एक मनुष्य ने यीशु के पास आकर कहा, गुरुवर, अनंत जीवन प्राप्त करने के लिए मैं कौन सा भला कार्य करूँ? यीशु ने उत्तर दिया, भले के विषय में मुझसे क्यों पूछते हो? एक ही तो भला है। यदि तुम जीवन में प्रवेश करना चाहते हो तो आज्ञाओं का पालन करो। उसने पूछा, कौन सी आज्ञाएँ? यीशु ने कहा, हत्या मत करो, व्यभिचार मत करो, चोरी मत करो, झूठी गवाही मत दो, अपने माता-पिता का आदर करो और अपने पड़ोसी को अपने समान प्यार करो। नवयुवक ने उनसे कहा, मैंने इन सब का पालन किया है, मुझमें किस बात की कमी है? यीशु ने उसे उत्तर दिया, यदि तुम पूर्ण होना चाहते हो तो जाओ, अपनी सारी संपत्ति बेचकर गरीबों को दे दो और स्वर्ग में तुम्हारे लिए पूंजी रखी रहेगी, तब आकर मेरा अनुसरण करो। ये सुनकर वह नवयुवक बहुत उदास हो गया और चला गया, क्योंकि वह बहुत धनी था।
ये प्रभु का दिव्य सुसमाचार है। ख्रिस्त प्रभु की जय। मेरे प्रिय भाई और बहनों, पिछले कई दिनों से आप पुराने विधान से इस्राएली जनता की कहानी सुन रहे हैं कि किस तरह ईश्वर ने इब्राहिम को चुना, कि किस तरह ईश्वर ने इस्राएली जो मिस्र देश पहुंच गए थे, वहां पे गुलाम बन गए थे, मिस्र की गुलामी से मूसा, हारून और योशुआ के नेतृत्व में छुड़ाया, बाहर लाया। कि किस तरह ईश्वर ने अन्य राष्ट्रों पर इस्राएलियों को अधिकार दिया और अंत में कनान देश पहुंचा दिया, कनान देश में बसा दिया। जैसा कि आपने योशुआ के ग्रंथ में सुना, एक ऐसा देश और ऐसा निवास जिसके लिए उन्होंने परिश्रम नहीं किया था। योशुआ मृत्यु से पहले इस्राएलियों को याद दिलाया था कि ईश्वर ने तुम्हारे लिए इतना सब कुछ किया है, ये देश ईश्वर की ओर से हमारे लिए एक वरदान है। लेकिन आज के पहले पाठ में आपने सुना, न्यायकर्ताओं के ग्रंथ के अध्याय दो से लिया गया था, एक ऐसी पीढ़ी आ जाती है जो ईश्वर के इन सारे कार्यों को भूल जाती है या याद नहीं करती है, उसका तिरस्कार करती है और वे ईश्वर की दृष्टि में वही करने लगे जो बुरा है। उन्होंने प्रभु को, अपने पूर्वजों के ईश्वर को, जो उन्हें मिस्र से निकाल लाया था, छोड़ दिया। वे अपने आसपास रहने वाले लोगों के देवताओं के अनुयायी बनकर उनकी पूजा करने लगे। उन्होंने प्रभु को अप्रसन्न कर दिया। वे प्रभु को छोड़कर बाल और अष्टारता देवियों की पूजा करने लगे। उन्होंने ईश्वर को छोड़ दिया, ईश्वर के विरुद्ध कार्य करने लगे। उन्होंने ईश्वर का ख्याल ही नहीं किया। नतीजा आप पढ़ेंगे निर्गमन ग्रंथ के अध्याय तेईस उसके वाक्य पच्चीस में लिखा हुआ है, तुम अपने प्रभु ईश्वर की सेवा करोगे और वह तुम्हारे अन्न जल पर आशीर्वाद देगा और मैं तुमसे बीमारियां दूर रखूंगा। यह प्रभु की प्रतिज्ञा थी इस्राएलियों के लिए। तुम अपने प्रभु ईश्वर की सेवा करोगे और वह तुम्हारे अन्न जल पर आशीर्वाद देगा। इस्राएलियों ने इस बात को भुला दिया, अपने जीवित ईश्वर को छोड़कर देवी देवताओं के पीछे चलने लगे और उसका नतीजा उनके जीवन में देखने को मिला। प्रभु ईश्वर ने इस्राएलियों से बार-बार कहा था कि मैं तुम्हारा ईश्वर बना रहूंगा और तुम मेरी प्रजा बनी रहो। तुम मेरी प्रजा बनी रहो, मैं तुम्हारा ईश्वर बना रहूंगा। लेकिन इस्राएलियों ने इस बात को भुला दिया, ईश्वर को त्याग दिया। नतीजा, उनके ऊपर ईश्वर का जो संरक्षण था वो संरक्षण हट गया।
उनके ऊपर जो ईश्वर का संरक्षण था वो संरक्षण हट गया। नतीजा क्या हुआ? वहां लिखा हुआ है, ईश्वर ने उन्हें छापा मारों के हवाले कर दिया, जो उन्हें लूटने लगे। उसने उन्हें उनके शत्रुओं के हाथ भेज दिया और वे उनका सामना करने में असमर्थ रहे। जब वे युद्ध करने निकलते तो पराजित हो जाते थे, क्योंकि प्रभु उनके विरुद्ध था, जैसा कि उसने शपथ खाकर उन्हें चेतावनी दी थी। इस्राएलियों ने ईश्वर को छोड़ दिया। नतीजा उनके ऊपर जो संरक्षण था वो संरक्षण हट गया, वे पराजित होते गए। लूकास के सुसमाचार के अध्याय 11 उसके वाक्य 23 में प्रभु यीशु कहते हैं, जो मेरे साथ नहीं बटोरता है वो बिखेरता है। जो मेरे साथ नहीं बटोरता है वो बिखेरता है। लेकिन ईश्वर दयालु है, दयालु ईश्वर, करुणामय ईश्वर। जब जब इस्राएलियों की दुर्गति बहुत अधिक बढ़ जाती थी तो प्रभु न्यायकर्ताओं को नियुक्त किया करता था। इस्राएलियों को फिर एक बार मार्ग दिखाने के लिए, सन्मार्ग पर ले आने के लिए न्यायकर्ताओं को प्रभु नियुक्त करता था, किंतु वे न्यायकर्ताओं की बात नहीं मानते और पथ भ्रष्ट होकर पराये देवताओं की पूजा और उपासना करते थे। बार बार प्रभु ने न्यायकर्ताओं को नियुक्त किया, लेकिन इस्राएली ईश्वर के मार्ग को छोड़कर बुराई के मार्ग पर चलते थे। निर्गमन ग्रंथ के अध्याय 32 वाक्य 22 में लिखा हुआ है, मनुष्य का झुकाव। निर्गमन ग्रंथ के अध्याय 32 वाक्य 22 में लिखा हुआ है, मनुष्य का झुकाव पाप की ओर है। और यही हम इस्राएली जनता में देखते हैं। मेरे प्रिय भाई और बहनों, ये मात्र इस्राएलियों की कहानी नहीं है, ये करीब करीब हम सब की कहानी है। कैसे ईश्वर ने हम पर दया की, कैसे ईश्वर ने नाकुछ से हमें कहाँ खड़ा कर दिया, लेकिन कैसे हम ईश्वर को भूल जाते हैं, बराबर भूल जाते हैं, ईश्वर को त्याग देते हैं, लेकिन ईश्वर हमें भूलता नहीं है। हम पढ़ेंगे शोक ग्रंथ के अध्याय 3 उसके वाक्य 22 और 23 में लिखा हुआ है, प्रभु की कृपा बनी हुई है, उसकी अनुकंपा समाप्त नहीं हुई है, वह हर सवेरे नई हो जाती है, उसकी सत्य प्रतिज्ञता अपूर्व है। ईश्वर की दया समाप्त नहीं होती है, ईश्वर की अनुकंपा समाप्त नहीं होती है। आने वाले दिनों में हम पढ़ेंगे कि कैसे ईश्वर ने इस्राएली जनता पर अपनी दृष्टि बनाए रखा और कैसे बचाता रहा, हालाँकि इस्राएली जनता उनसे दूर जाती रही, प्रभु ने उसे नहीं त्यागा। और आज के सुसमाचार में हमने देखा कि एक नवयुवक प्रभु यीशु के पास बड़े उत्साह के साथ आता है और पूछता है, गुरुवर, अनंत जीवन प्राप्त करने के लिए मुझे कौन सा भला काम करना है?
प्रभु यीशु ईश्वर के राज्य के बारे में, स्वर्ग राज के बारे में और अनंत जीवन के बारे में सुसमाचार की घोषणा किया करते थे। शायद इस युवक ने भी इसके बारे में सुना होगा। यही कारण है बड़े उत्साह के साथ वो यीशु के पास आता है, पूछता है कि गुरुवर, अनंत जीवन प्राप्त करने के लिए मैं कौन सा भला काम करूं? प्रभु ने कहा, यदि तुम जीवन में प्रवेश करना चाहते हो तो नियमों का पालन करो। यदि तुम जीवन में प्रवेश करना चाहते हो, नियमों का पालन करो। यदि हम अपने अंदर जीवन प्राप्त करना चाहते हैं, प्रभु कहते हैं नियमों का पालन करो, प्रभु की आज्ञाओं का पालन करो। उसने कहा कि मैं इन सारी आज्ञाओं का पालन करते आया हूं, मुझमें किस बात की कमी है? प्रभु ने उसे देखा, प्रभु उसको जानते थे। यूहन्ना के सुसमाचार के अध्याय दो वाक्य पच्चीस में लिखा हुआ है, किसी को भी प्रभु को कुछ बताने की जरूरत नहीं थी। प्रभु जानते थे कि हर एक के हृदय में क्या है। प्रभु ने उस युवक को भांप लिया। प्रभु जानते थे कि उसकी सबसे बड़ी कमजोरी धन के प्रति मोह है, और ये सच्चाई आप आ, आगे देखेंगे। धन के प्रति मोह है। हम पढ़ेंगे तिमोथी के पहले पत्र के अध्याय छह वाक्य दस में लिखा हुआ है कि धन के प्रति मोह हर बुराई की जड़ है। धन के प्रति मोह हर बुराई की जड़ है। इसीलिए प्रभु ने उससे कहा कि जाकर अगर यदि तुम पूर्ण होना चाहते हो तो जाओ, अपनी सारी संपत्ति बेचकर गरीबों को दे दो और स्वर्ग में तुम्हारे लिए पूंजी रखी जाएगी, तब आकर मेरा अनुसरण करो। यह सुनकर वह नवयुवक बहुत उदास हो गया और चला गया, क्योंकि वह बहुत धनी था। प्रभु ने कहा, वास्तव में यदि तुम ईश्वर के राज में प्रवेश करना चाहते हो, अनंत जीवन प्राप्त करना चाहते हो, अपना सब कुछ बेच दो, क्योंकि प्रभु जानते थे यही उसके लिए सबसे बड़ा रुकावट था, यही उसके लिए सबसे बड़ी बाधा थी, लेकिन वो मूल्य चुकाने के लिए तैयार नहीं था। हम मत्ती के सुसमाचार के अध्याय तेरह में दो सुंदर दृष्टांत सुनते हैं। प्रभु ने ईश्वर के राज के बारे में समझाने के लिए दो सुंदर दृष्टांत सुनाया। पहला दृष्टांत है, प्रभु ने कहा कि ईश्वर का राज्य, स्वर्ग का राज्य उस व्यक्ति की तरह है जिसने एक खेत में अनमोल खजाना देखा और उसने उसको बंद किया और जाकर अपना सब कुछ बेचकर उस खेत को खरीद लिया। अगला प्रभु कहते हैं, स्वर्ग का राज्य उस मोती के व्यापारी की तरह है जिसने अनमोल मोती देखा, पाया और उसने अपना सब कुछ बेचकर उसको खरीद लिया, मूल्य चुकाया। लेकिन वह नवयुवक मूल्य चुकाने के लिए तैयार नहीं था।
मैंने देखा है कि कई विश्वासी ईश्वर का राज्य, स्वर्ग राज्य, अनंत जीवन इत्यादि प्राप्त करना चाहते हैं, लेकिन वे मूल्य चुकाने को तैयार नहीं हैं। प्रभु यीशु हमें आनंद, शांति, जीवन का मार्ग बताते हैं, लेकिन कई विश्वासी और मसीही उस मार्ग पर चलने के लिए तैयार नहीं हैं। नतीजा क्या है? नतीजा है, वचन में हमने सुना कि यह सुनकर वह नवयुवक बहुत उदास होकर चला गया। वह क्यों उदास होकर चला गया? क्योंकि उसका लगाव धन के प्रति था। वो अनंत जीवन की कामना जरूर करता था, लेकिन धन को छोड़ने के लिए तैयार नहीं था, क्योंकि उसके प्रति उसकी आसक्ति थी। हमारी भी यह दशा हो सकती है। हम भी प्रभु में लीन होना चाहते हैं, बहुत कुछ चाहते हैं, लेकिन कर नहीं पाते हैं। एक सच्चाई को जान लीजिए, हमारा दुख आसक्ति से जुड़ा हुआ है। यानी जहाँ मोह है वहाँ दुख है, और जितना मोह है उतना दुख है। जितना हमारे अंदर संसार की चीजों, लोगों इत्यादि के प्रति मोह है, उतना ज्यादा हम अपने अंदर आशंका, डर, भय और दुख का भी अनुभव करेंगे। आज हम प्रभु से प्रार्थना करें कि प्रभु मुझे अपने विश्वास का मर्म समझा दे, तेरे शिष्य होने का मर्म समझा दे। आइए हम प्रार्थना करें। प्रभु यीशु, हम तुझे धन्यवाद देते हैं सुंदर दिन के लिए, बीती रात के लिए धन्यवाद देते हैं, तेरी एक एक कृपा के लिए धन्यवाद देते हैं। प्रार्थना करते हैं प्रभु यीशु, हम इस्राएली जनता की तरह तेरी कृपाओं को ना भूलें, इस्राएली जनता की तरह तुझसे भटक न जाएँ, बार बार गिर न जाएँ, तेरे पीछे चलने से मुकर न जाएँ। प्रभु यीशु, जिस तरह उस धनी युवक अनंत जीवन प्राप्त करना चाहता था, लेकिन मूल्य चुकाने के लिए तैयार नहीं था, हमें ऐसे ना होने दें। हमें तेरे राज्य के लिए, अनंत जीवन के लिए, अनंत शांति के लिए, अनंत आनंद के लिए मूल्य चुकाने के लिए कृपा दीजिए। हे प्रभु यीशु, इन वचनों को सुनने वाले मेरे भाई बहनों को आशीर्वाद देना। वे जो कुछ करें वहाँ पर तेरी आशीष हो, वे जहाँ कहीं भी जाएँ वहाँ पर तेरी उपस्थिति का एहसास हो। हमारी इस प्रार्थना को ग्रहण कर, आमीन।
प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।